रेगुलर G S T और टैक्स अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, आप T D S, income tax, G S T और अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर ऑडिट ट्रेल के साथ कॉम्प्लायंस आसानी से कर सकते हैं। इन सॉफ्टवेयर के डेमो देखने के लिए आप हमें मोबाइल नंबर के साथ ईमेल कर दीजिए taxheal at the rate Gmail dot com पर।
नमस्कार दोस्तों, जीएसटी पोर्टल के द्वारा नई एडवाइजरी जारी की गई है G S T R four return के लिए। G S T R four composition tax payer को फाइल करनी होती है। ये एक एनुअल रिटर्न है। कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर के द्वारा G S T R four financial year के बाद फाइल की जाती है। कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर के द्वारा जो Negative Liability है वो रिपोर्ट की जा रही थी G S T R four में। फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन ट्वेंटी से कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर के लिए ये मैंडेटरी था कि वो क्वार्टरली बेसिस पे C M P eight statement file करते हैं, जिसमें कि वो अपनी टैक्स लायबिलिटी पे करते हैं और उसके बाद ईयर एंड होने के बाद G S T R four की एनुअल रिटर्न फाइल करते हैं। G S T R four में Negative Liability क्यों आ रही है, इसके बारे में जीएसटी पोर्टल के द्वारा बताया गया है कि G S T R four में पूरे साल की आपको लायबिलिटी डिक्लेयर करनी होती है एप्लीकेबल टैक्स रेट के साथ। इसके लिए G S T R four में टेबल सिक्स दिया गया है, जिसमें कि टैक्स पेयर को ये डिटेल फिल करनी होती है। यदि टैक्स पेयर की कोई लायबिलिटी नहीं है तो उस केस में यहाँ पे जीरो वैल्यू फिल की जा सकती है। यदि कोई लायबिलिटी डिक्लेयर नहीं की जाती है टेबल सिक्स में G S T R four में, तो ये मान लिया जाता है कि टैक्स पेयर की कोई लायबिलिटी नहीं है, भले ही उसने सी एम पी एट के जरिए टैक्सेस पे किए हैं। इस केस में जो सी एम पी एट के द्वारा टैक्सी पे किए गए हैं उसे एक्सेस टैक्स पेड मान लिया जाता है और Negative Liability स्टेटमेंट में मूव कर दिया जाता है, ताकि नेक्स्ट टैक्स पीरियड में जब टैक्स पेयर की लायबिलिटी हो तो उससे अमाउंट एडजस्ट किया जा सके। फ्रेंड्स, ये है G S T R four का टेबल नंबर सिक्स, जहाँ पे कि आपको टैक्स रेट वाइज डिटेल देनी होती है आउटवर्ड सप्लाई की और इनवर्ड सप्लाई की, attracting reverse charge, net of advances, credit, debit note and any other adjustment. यहाँ पे आपको टाइप ऑफ सप्लाई सेलेक्ट करनी है, आउटवर्ड और इनवर्ड, रेट ऑफ टैक्सेस, और उसके बेस पे यहाँ पे वैल्यू आपको एंटर करनी है और टैक्स आपका कैलकुलेट हो जाता है। तो यहाँ पे टैक्स पेयर ने क्या गलती की है, टैक्स पेयर के द्वारा जब लास्ट ईयर की G S T R four file की गई है तो उसमें टेबल फाइव में ऑटोमेटिकली जो अमाउंट उन्होंने पे किया था सी एम पी एट के जरिए वो ऑटो पॉपुलेट हो जाता है। यदि टैक्स पेयर के द्वारा table number six fill up नहीं किया है, यानी कि कोई लायबिलिटी डिक्लेयर नहीं की गई है, तो उस केस में टैक्स पेयर के द्वारा टैक्स तो पे किया गया है सी एम पी एट में। इस केस में जब टैक्स पेबल का अमाउंट निकाला जाता है G S T R four में, तो टेबल नंबर सिक्स में जो आपने लायबिलिटी डिक्लेयर की है उस उसमें से टेबल नंबर फाइव में जो अमाउंट ऑटोमेटिकली पॉपुलेट हो रहा है वो लेस होकर आपका अमाउंट आ जाता है। यदि आपने कोई अमाउंट ही डिक्लेयर नहीं किया है टेबल नंबर सिक्स में, तो उस केस में Negative Liability एंट्री ऑटोमेटिकली कर दी जाती है G S T R four में।
ये है G S T R four का टेबल नंबर फाइव, जहाँ पे के सी एम पी एट में आपने जो क्वार्टरली टैक्सेस पे किए हैं वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। और उसके बाद टेबल नंबर सिक्स में आप tax rate wise outward supply की डिटेल यहाँ पे दिखाते हैं और जो टैक्स पेबल है वो टेबल नंबर एट में ऑटोमेटिकली आ जाता है, यानी कि जो आपने टैक्स पेबल दिखाया है as per table number six, उसमें से जो आपने टैक्सेस ऑलरेडी पे कर दिए हैं सी एम पी एट के ज़रिए, वो यहाँ से लेस होके बैलेंस अमाउंट आपका टैक्स पेबल आ जाता है। तो यदि आपने टेबल नंबर सिक्स में कोई एंट्री नहीं की है तो उस केस में जो यहाँ पे अमाउंट आपने एक्सेस पे कर दिया सी एम पी एट का, वो नेगेटिव लायबिलिटी स्टेटमेंट में चला जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जीएसटी पोर्टल के द्वारा क्लैरिफिकेशन दिया गया है कि यदि टेबल नंबर सिक्स में जीएसटीआर फोर के आपने कोई एंट्री नहीं की है ओवरसाइट की वजह से, तो उस केस में आप जीएसटी पोर्टल पे टिकट रेज कर सकते हैं और जो आपका अमाउंट नेगेटिव लायबिलिटी स्टेटमेंट में आ रहा है उसे नलीफाई करवा सकते हैं। यदि आपकी कोई लायबिलिटी नहीं थी ड्यूरिंग the year, तो उस केस में आप ने जो अमाउंट पे किया है सी एम पी एट के ज़रिए वो नेगेटिव लायबिलिटी स्टेटमेंट में मूव कर दिया जाएगा और ये जो एक्सेस अमाउंट है वो आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं अपने फ्यूचर में जो भी आपकी टैक्स लायबिलिटी होगी उसे पे करने के लिए। तो एक बहुत बड़ा रिलीफ दिया गया है, क्योंकि बहुत से जो टैक्स पेयर हैं उनका ये क्वेश्चन आ रहा था कि सर हमारी नेगेटिव लायबिलिटी स्टेटमेंट क्यों आ रही है जीएसटी पोर्टल पे। तो ये इसका सोल्यूशन यहाँ पे दिया गया है कि यदि आपने गलती से अमाउंट एंटर नहीं किया था लायबिलिटी का टेबल नंबर सिक्स में, तो अब आप उसे रेक्टिफाई करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका टैक्स पेबल जीरो आ रहा है क्योंकि आपने G S T R four के टेबल नंबर सिक्स में वैल्यू एंटर नहीं की है और जो प्रीवियस पीरियड में आपने टैक्सेस पे किए थे वो यदि एक्सेस हैं तो नेगेटिव लायबिलिटी स्टेटमेंट से यहाँ पे एडजस्टमेंट दिखाई दे रही है और जो नेट अमाउंट है वो नेगेटिव में आ रहा है। तो इसे रेक्टिफाई करवाने के लिए अब आप जीएसटी पोर्टल पे टिकट रेज कर सकते हैं और इस अमाउंट को नलीफाई करवा सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपके लिए यह न्यूज़ यूज़फुल रही होगी। कृपया लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों तक ये जानकारी पहुंच पाए और वो जीएसटी की कॉम्प्लायंस कर पाएँ। आप हमें Telegram app C A Satbir Singh taxheal पे ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आप जीएसटी और इनकम टैक्स के रेगुलर अपडेट अपने मोबाइल पर ही प्राप्त कर सकें।